जहां मम्ता बैनर जी आज नया दाव चलने वादी, मम्ता बैनर जी आज विधान सवा में विधान परिशद बनाने का प्रस्ताव पेश करेगी, माना जा रहा है किस दाव के जरीए मम्ता की नजर मुख्यमंती की कुर्सी बचाए रखने पारे। बंगाल की सियासत में अब बीजेपी सरक पर मम्ता सरकार के खिलाव जंडा बुलंद कर रही है। लगाने के लिए है जिन्हें विधान सभा चुनाओ के दौरान टिकेट नहीं दिया गया था। मम्ता के इस कदम का कनेक्शन नंदी ग्राम में उनकी हार से भी जुड़ा है जहां शुबहिंदू अधिकारी के हाथों उन्हें हार का सामना करना पड़ा था। मम्ता बैनर जी सीम पड़ समालने के बाबजूद अभी कहीं से विधायक नहीं है। अगर विधान परिशत का गठन हो जाता है तो मम्ता को चुनाव में जाने की जरूरत नहीं होगी अगर बंगाल में विधान परिशत बनता है तो विधान परिशत के 98 सदस्य हो सकते हैं। मंगाल में 1952 से 1979 तर विधान परिशत था जिसे बाद में समाप्त कर दिया गया। अभी देश के छे राज्यों बिहार, आंध्र, तेलंगाना, यूपी महराश और करनाटक में विधान परिशत है। ममता के इस फैसले पर भी सियासत तेज होने के पूरे आसार है। लेफ्ट सभा से प्रस्ताव पास भी हो जाता है। तो क्या विधान परिशत बनने में 6 मेहने का वाक्त संसत की एप्रूवल इस सब की ज़रूवत नहीं होगी। बड़ा मुश्किल है। जिस तरह से अभी राजनेतिक मत्वेद है बीजेटी और टीमसी में अगर यहां से पारित होके दिल्ली जाता है तो दिल्ली से वापस आना पारित होकर लगभगा संभव लग रहा है। और जिस तरह से उत्राखंड में गतिविदियां रही है। अ दिल्चस्प होगा देखना कि क्या इसे यहां पारित होने के बाद दिल्ली के से भी पारित कर पाएगी त्रणमूल कॉंग्रेस की सरकार। अजए पारित कर शो आएगा देखना के से लगभभगा से लगभभवाई रहा है।